अगर आप भी अपने देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एक सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं या आपका अकाउंट अगर पहले से ओपन है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में हमें कितने हिडन चार्जेस देने पड़ते हैं, कितने पेनल्टी चार्जेस लग जाते हैं और आपको अपने अकाउंट में कम से कम कितने बैलेंस मेंटेन करके रखने होते हैं। साथ ही साथ आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट ओपन कराने में क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं, अकाउंट ओपन कराने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं और आप इस खाते की यूज किस-किस प्रकार से कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने आपको स्टेट बैंक से मिलने वाली फीचर्स से लेके हिडन चार्जेस के बारे में बहुत अच्छे से बताया, तो इस वीडियो को पहले फुल वॉच जरूर कीजिएगा। वीडियो वॉच करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि बैंकिंग से जुड़ी बहुत सारी अपडेट आपको मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले अपने फ़ोन या लैपटॉप में एक न्यू टैब ओपन कर लेना है। न्यू टैब ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है basic savings bank SBI account. तो सर्च करने के बाद आपके सामने सबसे पहला एक ऑप्शन मिल जाएगा basic savings bank deposit account personal banking, इसको आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे जैसे ही आप ओपन करेंगे आप SBI saving bank deposit account के ऑफिशियल पेज पे पहुंच जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमको फीचर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, एलिजिबिलिटी के ऑप्शन मिल जाती है, केवाईसी रिक्वायरमेंट के ऑप्शन मिल जाती है, टर्म एंड कंडीशन की ऑप्शन मिल जाती है। दोस्तों इस वेबसाइट पे आप अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के सेविंग अकाउंट से जुड़ी किसी भी प्रकार की सहायता आप यहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप अपने एसबीआई के किसी भी ब्रांच में जाके अपने बैंक अकाउंट से जुड़ी किसी भी प्रकार की जानकारी ले सकते हैं। नेक्स्ट में आपको minimum balance अमाउंट जो नील मिल जाता है, यहाँ पे अपने अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे आप अपने अकाउंट में जीरो बैलेंस भी मेंटेन करके रख सकते हैं। नेक्स्ट में आपको maximum balance no upper amount limit है, मतलब कि दोस्तों यहाँ पे आप अपने अकाउंट में कितने भी राशि रख सकते हैं, बैंक इस पे कोई भी पाबंदी नहीं लगाई है और ना ही आपसे एक प्रकार की चार्ज या एक परसेंट की चार्ज आपसे बैंक यहाँ पे वसूल करती है। अगर आप अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में basic saving bank deposit account अगर ओपन कराते हैं तो आपको यहाँ पे नो चेकबुक फैसिलिटी अवेलेबल का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि आपको यहाँ पे किसी भी प्रकार की चेकबुक नहीं मिलती है। नेक्स्ट में आपको withdrawal using withdrawal form at the branch और थ्रू एटीएम, मतलब कि दोस्तों आप यहाँ पे किसी भी अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नज़दीकी ब्रांच में जाके या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम में जाके आसानी से आप अपने पैसे के विड्रॉल कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे अपना अकाउंट ओपन कराते हैं तो आपको यहाँ पे एक basic RuPay ATM cum debit card मिल जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन में दोस्तों हम यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। अकाउंट ओपन कराने के लिए हमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी होती है। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको अपना अकाउंट ओपन कराने के लिए आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट होने चाहिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए, वैलिड होने चाहिए, तभी आपका Basic saving bank deposit account open हो सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन में आप यहाँ पे अपना सिंगल अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर आपकी इच्छा ज्वाइंट अकाउंट ओपन कराने की होगी तो आप यहाँ से ज्वाइंट अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं, या आप किसी भी सर्वाइवर या फार्मर के नाम से भी अपने यहाँ पे अकाउंट ओपन करा सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन में हम यहाँ पे केवाईसी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट की बात कर लें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं the account will be KYC compliant, मतलब कि आप यहाँ पे जो आपको केवाईसी अकाउंट ओपन कराते वक्त ही कंप्लीट कराना होगा। फिर से हम यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन की बात कर लेते हैं। अकाउंट ओपन कराने के लिए क्या क्या टर्म एंड कंडीशन रिक्वायर्ड होते हैं, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं most important term and condition. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आपको अपने बैंक में basic savings bank deposit account अगर ओपन कराना होगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपको अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में basic saving bank deposit account अगर ओपन कराना होगा तो पहले से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में किसी भी प्रकार की सेविंग बैंक अकाउंट ओपन नहीं होना चाहिए। अगर आपकी अकाउंट पहले से ओपन हो तो सबसे पहले आपको उस अकाउंट को क्लोज करना होगा। क्लोज कराने के 30 दिन के बाद से फिर से आप यहाँ पे बेसिक सेविंग अकाउंट ओपन करा सकते हैं। अगर हम यहाँ पे अपने विड्रॉल ट्रांजेक्शन की बात करें तो दोस्तों आपको जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में चार ट्रांजेक्शन एक महीने में फ्री मिल जाती है। फिर नेक्स्ट में हम यहाँ पे सर्विस चार्जेस की बात कर लेते हैं कि आपको बैंक से मिलने वाली कितने सर्विस की आपको चार्ज देने पड़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एटीएम कार्ड की बात कर लेते हैं तो दोस्तों आपको जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपका एटीएम अगर इशू करता है तो एटीएम इशू करने का किसी भी प्रकार का आपसे चार्ज नहीं लेता है और ना ही आपके एटीएम से किसी भी प्रकार के सालाना चार्जेस काटे जाते हैं। नेक्स्ट में हम यहाँ पे आरटीजीएस और एनईएफटी की बात कर लें। अगर आप यहाँ पे अपने अकाउंट से आरटीजीएस और एनईएफटी से पैसे डालवाते हैं या निकलवाते हैं तो यहाँ पे आपको बैंक को किसी भी प्रकार के चार्ज नहीं देने होते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन में हम यहाँ पे चेकबुक की बात कर लेते हैं। अगर आप अपने चेकबुक से निकासी करते हैं सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा तो आपको यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किसी भी प्रकार के चार्जेस नहीं लेती है। नेक्स्ट ऑप्शन में दोस्तों अगर आप अपना इनऑपरेटिव अकाउंट को जो है एक्टिव कराते हैं तो यहाँ पे आपसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एक भी रुपए का चार्ज नहीं लेती है और ना ही आपसे अगर आप अपना अकाउंट क्लोज कराते हैं तो क्लोज का एक भी रुपये आपसे चार्ज ली जाती है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर ले ताकि ऐसी अपडेट आपको और भी मिलती रहे।